आज हम बंगाल इस्कूल की प्रसित चित्रकार यामिनी राय के ग्रतित्व में व्यक्तित्व के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगी जिस समय बंगाल में हर कलाकार टैगोर की नक्षी कदम पर चलने में गोरों का अनुभू करता था उस समय टैगोर कलम की जमक से अंजान अपनी स्वतंत्र मेखा के बल पर चित्रकला का एक नया आयाम यामिनी राय ने इस्थापित किया ऐसे मौलिक मुर्धन्य चित्रकार का जन अठारा सूफ सत्यासी इस्वी में पश्चिम बंगाल की बंकुरा जिले में हुआ लोक रंगों वेरिखाओं की गती तथा ग्रामी सादगी उनके शरीर की रग रग में पसी हुई थी यामिनी राय बंगाल स्कूल के सूफ प्रसित चित्रकार हुए है उनको प्रारंब से ही कला में रुच्जी थी वे अत्यंत उदार मन के और भारतिय कला की आद्मा को पहचाननी वाले थी प्रारंब में उनकी कला शिक्षा कलकत्ता स्कूल ओफ आर्ट की अंग्रेजी पद्दती में हुई लेकिन जैसे ही भारतिय कला सिखाई जाने लगी उन्होंने भारतिय कला को समझने का सफल प्रयास किया यामिनी राय की शैली में स्वतंत्र प्रतिभाधी जिससे उनके चित्रों से एक नया मार बनने लगता है उनके चित्रों का प्रमुक आधार भारतिय लोग कला शैली का विस्त्रित अध्यन था यामिनी राय ने लोग शैली से प्रेरित होकर उन्हीं की पतती से उन्हीं की साधन से भारतिय विश्यों के चित्र बनाए उन्होंने लोग शैली को आधार मानते हुए उसे रुपांतरित किया बंगाल इसकूल में जैसा की हम जानते हैं कि योड़ोपियन शैली का प्रभाव बेथा किन्तु यामिनी राय ने कुछ योड़ोपियन शैली के देल चित्र बनाए किन्तु उनके चित्र पूर्ण तया भारतिय हो गई उनके चित्र टेंपरा जल रंगों के हैं जबकि बंगाल स्कूल में उस समय बोश पत्ति के चित्र बनते थे बंगाल में बोश पत्ति पारदर्शक रंगों का प्रयोग अधिक होता था यामिनी राय ने इससे अलग अपारदर्शिये रंगों को बहुत सरल आकारों के साथ काम में लिया उनके चित्र प्रयोगात्मक नवीन और आधोनिक भारतिय शैली के अंतरगत रखे जाते हैं उनकी विश्रिष्टाओं के कारण कुछ लोग उन्हें भारत का विकासु कहते हैं इस प्रकार भारत के प्रयोगों का मार्क खुल गया था लोग कला पर आधारित होने से उनके चित्र सरल इस बस्ट और भोलापन लिये हुए हैं उनके चित्रों में बड़े बड़े आकार मोटी वे सशक्त रेखाए हैं उनके चित्रों में बौत्तित्व का उल्जाव नहीं है जते भी हलकी रंग ग्रे हो जाते हैं किन्तु अधिकतर चित्रों में विशुद रंगों का ही प्रयोग है जो लोकला की प्रमुख विशेष्टा है यामीनी राय के चितरों में रेखाएं बीच में मोटी वा अंत में पतली हो जाती हैं जो अत्यंत ही कतिशील दिखाई देती हैं उनके चितरों में सैयोजन लगू चितरों जैसे हैं किन्तु कहीं पैनल के चितर भी दिखाई देते हैं यामीनी राय के चितरों में के विशेष पौरानिक, धार्मिक, सामान्य जीवन और साहित दिखें उनके चितरों में एक प्रकार की स्वाभाविकता है और नकली पन का सर्वथा अभाव है विदेशों में भी इनके चित्र बहुत पसंद किये गए लंदन वे न्यॉयॉर्क में उनके चित्रों के बारे में लिखा गया भारत में आदोनिक कला के दो प्रमुक मार अम्रता शेरगिल और यामिनी राय ने खोले उनके चित्रों की प्रदशनी विदेशों में भी लगाई गई तदहा बंगाल के पंडवा चित्र और काली गार चित्रों से मिलते जुलते है यामिनी रायका अपने चित्रों के बारे में लिखा है कि मैं बाल सुलब कला से प्रेरित हूँ उनके चित्रों में सरलता के साथ साथ कुछ अलंकरण भी है यामिनी राय का सरल सौभाव धार्मिक रूट जी और बाल सुलब विशेशनाएं उनके व्यक्तित व्यक्रतित से पूरी सच्चाई के साथ उबरे है अजिए भाल से सरे को साथ जएशे उसे 1,2 cm जाओ हो